कभी कभी हमारे को ऐसा लगता है कि हमारी गाड़ी का जो कूलेंट कम हो रहा है और हमारी गाड़ी जो है वो कूलेंट खाना शुरू कर गई है। मॉर्निंग में जिस टाइम पे हम उठते हैं और गाड़ी स्टार्ट करने से पहले जब चेक करते हैं रेडिएटर कैप को तो देखते हैं यहाँ पे कूलेंट में कमी है। तो ये जो कमी होती है, चिंता का विषय होता है, जो थोड़ा थोड़ा कूलेंट कम होना है। मैंने आपको एक वीडियो दिखाई थी इसको टॉपअप करने की, उस टॉपअप में मैंने आपको बताया था कि मैं कुछ चेक कर रहा हूँ। तो यही leakage मैं चेक कर रहा था एक्चुअल में, यहाँ पे मैक्सिमम तक मैंने भरा था और आप देख सकते हैं यहाँ पे दस ग्यारह किलोमीटर गाड़ी चली है, इतना कूलेंट जो है यहाँ पे कम हो गया है। बेसिकली क्या है कि लगता है कि या तो गाड़ी कूलेंट खा रही है या तो कहीं पे leakage है, और मेरे को डाउट था कि इसकी Headgasket चली गई है क्योंकि leakage मुझे कहीं पे इस गाड़ी में मिल नहीं रही थी। तो मैं आपको बताता हूँ कि कभी आपको अगर ऐसे डाउट हों, अगर आपको ऐसा लगे कभी, तो आपको किस तरह से चेक करना चाहिए आपकी गाड़ी में और स्टेप बाय स्टेप किस तरह से चलना चाहिए, वो मैं आपको घर पे ही जो आप कर सकते हैं कम से कम उसको बताने की कोशिश करूँगा। बाद में जो नेक्स्ट वीडियो मेरी आएगी उसमें मैं बताऊँगा कि कैसे स्पेसिफिकली कुछ टूल्स की मदद से ये जो समस्या होती है कूलेंट कम होने की, एकदम पिन पॉइंट कैसे पकड़ सकते हैं। सबसे पहली जो चीज़ आपको करनी है, रेडिएटर कैप के नीचे आपको देखना है कोई स्लज तो इकट्ठा नहीं हो रहा है, यहाँ पे कोई मिल्क शेक तरह का सबस्टांस जो है इकट्ठा तो नहीं हो रहा है। ये वो बेसिक चेक्स हैं जो आप घर पे कर सकते हैं। यहाँ पे अगर कोई मिल्क शेक टाइप का बन रहा है, मतलब आपका कूलेंट और इंजन ऑयल दोनों साथ में मिक्स हो रहे हैं। साथ ही में आपका जो इंजन ऑयल भरने का जो ढक्कन होता है उसको आपको देखना है, यहाँ पे कोई मिल्क शेक तरह का कोई सबस्टांस जो है इकट्ठा तो नहीं हो रहा है। अगर यहाँ पे मिल्क शेक बन रहा है मतलब तब भी समझ लीजिए कूलेंट के साथ में इंजन ऑयल मिक्स हो रहा है। साथ ही में अगर आपकी जो टेल पाइप है वहाँ से अगर सफ़ेद धुआं निकल रहा है, वाइट स्मोक अगर निकल रहा है, तब भी आपको समझ जाना है गाड़ी आपकी कूलेंट खा रही है। मेरे केस में ये तीनों चीज़ें नहीं हैं, मतलब मेरा डाउट जो जाता है वो जाता है कि leakage कहीं ना कहीं पे मेरी गाड़ी में है, क्योंकि कूलेंट रोज़ यहाँ पे थोड़ा-थोड़ा जो है वो कम होता है। मतलब थोड़ी सी गाड़ी चला के लाऊं अगर मैं 15-20 किलोमीटर भी, तो थोड़ी सी मात्रा में कूलेंट यहाँ पे कम हो जाता है। अच्छा, एक केस और होता है, कभी-कभी यहाँ पे एयर भी ट्रैप रह जाती है, उसकी वजह से भी ये चीज़ें होती हैं। तो ब्लीडिंग वगैरह मैंने सब करके देख ली थी। और अभी जो आपको चेक करना है leakage के लिए, जितनी भी हॉस पाइप्स होती हैं आपकी गाड़ी में, और इस तरह का होस पाइप्स में आपको leakage ढूंढना है कि कोई कूलेंट के ड्रॉपलेट्स तो वहाँ पे नहीं हैं और कोई निशान तो नहीं छोड़े हैं। ये वाले जो निशान हैं ये हल्का फुल्का कूलेंट गिरने के निशान हैं जो अमूमन गाड़ियों में होते हैं। तो जितने भी आपके होस पाइप हो गए, स्पेशली आपका जो वाटर पंप हो गया, वाटर पंप की कई बार गास्केट लीक कर जाती है, यहाँ से भी आपको कूलेंट ड्रॉप के निशान हल्के फुल्के मिलेंगे। अगर यहाँ पे मिल रहे हैं, सील आपकी चेंज होगी, वाटर पंप कई बार चेंज करना पड़ जाता है। तो ये एक बहुत बड़ा मेजर जगह होती है। दूसरा जो मेजर जगह होती है वो होती है आपके थर्मोस्टेट। थर्मोस्टेट के पास में से भी कई बार जो है वो कूलेंट लीक करता है। स्पेशली अगर मेरी गाड़ी की तरह अगर आपका थर्मोस्टेट का एल्बो जो है वो प्लास्टिक का है, तब तो चांसेस और बढ़ जाते हैं, क्योंकि प्लास्टिक के पिघलने के चांस रहते हैं। तो जितने भी यहाँ पे होजेस के जो जॉइंट्स हैं, जॉइंट्स के ऊपर में आपको पर्टिकुलरली चेक करना है कि कोई leakage के निशान तो नहीं है। तो यहाँ पे कोई मुझे leakage के ट्रेस नहीं मिल रहे हैं। आप यहाँ पे देखेंगे दो पाइप्स जो हैं वो अंदर जा रही है डैशबोर्ड के अंदर। ये कूलेंट की ही पाइप होती हैं जिसकी वजह से आपको अंदर हीटर कोर की मदद से गर्मी मिलती है, गर्म हवा मिलती है। तो ये दोनों पाइपें अंदर डैशबोर्ड के अंदर जाके यहाँ से ऐसे हीटर कोर में जाती हैं। तो ये हीटर कोर की पाइपें होती हैं अंदर में अगर आपको डैशबोर्ड के अंदर में कोई कूलेंट गिरने की अगर आपको ट्रेस मिल रहे हैं, जैसे मेरी गाड़ी में ब्लू कलर का कूलेंट है, तो यहाँ पे अगर कोई ब्लू कलर के निशान मिलते हैं मुझे डैशबोर्ड के अंदर में, मुझे समझ जाना है यहाँ पे मेरी हीटर कोर लीक है। यहाँ पे आपको हल्का हल्का ब्लू कलर दिख रहा होगा, पर ये जो ब्लू कलर है वो मैट का है। एक्चुअल में मैट का कलर जो नीचे का है वो ब्लू कलर का है, तो यहाँ पे धोखा भी नहीं खाना है, ऐसा नहीं सोचना कि अंदर में हीटर कोर हमारी जो है वो ख़राब हो गई। बट यहाँ पे मेरी गाड़ी में आपको बताता हूँ, ये जो हीटर कोर की पाइपों के ज्वाइंट्स हैं, जॉइंट्स के नीचे में आप देखेंगे बिल्कुल हल्की सी जो फायरवॉल है उसमें आपको सीलन सी मिलेगी, ऐसा लगेगा ये गीला सा है थोड़ा सा। तो ये जो गीला हो रखा है ये यहाँ पे कूलेंट जो है वो गिरता रहता है जिस टाइम पे मैं गाड़ी चलाता हूँ, देख रहे हैं ये गीला हो रखा है। तो इस तरह से कूलेंट की जो है वो leakage ट्रेस आउट की जाती है। यहाँ पे जॉइंट जो है मुझे अच्छे से टाइट करना पड़ेगा, सही से इसको लगाना पड़ेगा, मेरी ये Coolant loss की समस्या खत्म हो जाएगी। अब मैंने क्या सोच रखा था कि कहीं ऐसा ना हो कि Headgasket यार लीक हो गई हो, क्योंकि मैंने तीन दो तीन और चेक किए थे तब जाके मैं कंफर्म हुआ था। वो जो चेक्स होते हैं वो आपको मैं एक वीडियो में ज़रूर दिखाऊंगा कि कौन से कौन से चेक्स एकदम कंफर्म करने के लिए होते हैं कि कूलेंट लीक हो रहा है या फिर Headgasket leakage है। बट आज जो मैंने आपको चेक्स बताए ये आप घर पे आसानी से कर सकते हैं बिना किसी टूल्स की सहायता से, सिर्फ विजुअल इंस्पेक्शन के साथ में कि कहीं गाड़ी में कूलेंट लीक हो रहा है या फिर Headgasket की समस्या है या फिर कूलेंट गाड़ी खा रही है, मतलब कुछ इस तरह के जो बेसिक चेक्स हैं वो आप कर सकते हैं। ज़्यादातर जो leakage मिलती है वो आपको वाटर पंप की गास्केट पे मिलेगी या तो रेडिएटर पे मिलेगी। रेडिएटर भी बहुत ज़्यादा लीक करते हैं, नीचे वाले जो टैंक्स रहते हैं उसके साथ में जो जितने भी जॉइंट्स होते हैं हमारे हॉस पाइप्स के जॉइंट्स पे अक्सर जो है वो leakage पाई जाती है। तो विजुअल इंस्पेक्शन करना बहुत ही ज़रूरी है। साथ में जो पिन पॉइंट इंस्पेक्शन है, जो कुछ स्पेशल टूल्स आते हैं उनकी मदद से कैसे चेक किया जाता है, मैं आने वाली वीडियोस में आपको बताऊंगा, और वो स्पेशली मैकेनिक भाइयों के लिए ज़्यादा अच्छा रहेगा, क्योंकि वो टूल्स जो हैं अगर आपके पास में हैं तो आप एकदम पिन पॉइंट बता सकते हैं कि कौन सी गाड़ी में क्या समस्या है और किस चीज़ से रिलेटेड है। तो आशा करता हूँ ये छोटी सी वीडियो आपको पसंद आई होगी। मेरी वीडियोस को लाइक करने के लिए, चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं एक अच्छी सी वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।